हेलो दोस्तों, मैं हूँ राम और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ मेरे अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज मैं आप सभी को एक social media ad promo post design करना सिखाऊंगा प्रोडक्ट के लिए, जैसे कि आप सभी को स्क्रीन पे दिख रहा है। ऐसा ही कुछ क्रिएटिव और सिंपल डिजाइन करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो प्लीज़ बने रहिए इस वीडियो में स्टार्ट टू एंड तक। तो दोस्तों आपसे ये छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो भी मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिएगा ताकि आप सभी को यहाँ पे कुछ नया नया सीखने मिले रोज़। तो बिना देरी करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। हम आ गए फोटोशॉप सीसी में। मैं जाता हूँ फाइल में और यहाँ से एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे मैं साइज देता हूँ one zero eight zero width height से मैं सेवेंटी ड्यूरेशन है, कलर मोड आर जी बी और यहाँ पे फाइल नेम देता हूँ मैं पोस्ट डिज़ाइन और यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ। तो ये हमारा डिज़ाइन साइज़ आ गया। अब मैंने कुछ ए पी जी इमेज लिए हुए हैं तो इसे पी एन जी कर लेते हैं। तो मैंने ये इमेज लिया हुआ है तो इसे पी एन जी कर लेते हैं। तो पी एन जी करने के लिए मैं जाऊँगा सेलेक्ट में और यहाँ से सब्जेक्ट को सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पे एक्टिवेट नहीं दिख रहा है सब्जेक्ट, तो यहाँ पे ये बैकग्राउंड लॉक है तो इसे डबल क्लिक कर मैं अनलॉक कर लूँगा। अब मैं जाऊँगा फिर से यहाँ पर सेलेक्ट में और यहाँ से सब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगा तो इसके चारों तरफ सिलेक्शन ऑन कर देगा ये इसे पीएनजी करने के लिए। तो ये कुछ थोड़ा समय लेगा। तो ये देखिए इसके चारों तरफ सिलेक्शन ऑन हो गया। अब मैं यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा, इसके पीछे का बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा और इसे सेलेक्ट करके डायरेक्ट यहाँ डिज़ाइन पे दिखाऊँगा और यहाँ पे कंट्रोल टी करके मैं इसे इस तरह लेफ्ट साइड में रखूँगा और यहाँ से थोड़ा छोटा कर लूँगा, थोड़ा और लेफ्ट में रखूँगा, इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से जाऊँगा सॉलिड कलर में और मैं इसी प्रोडक्ट से कलर पिक करूँगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये कलर यहाँ पे ये पिक कर लेगा, इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। ओके करूँगा। अब भी इसी को एक न्यू लेयर लूँगा मैं और यहाँ कलर बॉक्स पे जाके इस बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और इसी से रिलेटेड मैं लाइट कलर ले लूँगा ऊपर की तरफ। ये रहा इसका कलर कोड, ओके करूँगा। मैं जाऊँगा ब्रश में और यहाँ से सॉफ्ट ब्रश को चूज़ करूँगा, इसे क्लोज़ कर लूँगा। अब ओपन ब्रैकेट से मैं ब्रश को बड़ा कर लूँगा इस तरह में और यहाँ पे इस तरह क्लिक करूँगा तो कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। अब मैं इसे एक डुप्लीकेट लेकर आऊँ, कंट्रोल जे प्रेस करके और यहाँ पे कंट्रोल टी करके इसे राइट क्लिक करूँगा और फ्लिप वर्टिकल कर लूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं नीचे की तरफ इसे इस तरह रखूँगा, इंटर करूँगा। अब मैं ये ऊपर वाले लेयर को सेलेक्ट करूँगा, कंट्रोल टी करूँगा और इसे राइट क्लिक करके इसे भी फ्लिप वर्टिकल कर लूँगा और यहाँ पे मैं इस तरह इसे रख लूँगा, इंटर करूँगा। तो ये डिज़ाइन में कुछ इस तरह दिखेगा। अब इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करके थोड़ा और छोटा कर लूँगा मैं इस तरह, इंटर करूँगा। अब मैं इसे एक डुप्लीकेट निकालूँगा, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा, नीचे वाले लेयर को सिलेक्ट करके कंट्रोल टी करूँगा और इस पॉइंटर को पकड़ के यहाँ पे नीचे की तरफ रख लूँगा, राइट क्लिक करके इसे भी फ्लिप वर्टिकल कर लूँगा, इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ जाऊँगा फिल में और यहाँ से मैं इसका फिल रखूँगा सेवेंटी परसेंट यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ और इंटर करता हूँ। अब मैं इसी के नीचे एक न्यू लेयर लूँगा फिर से और यहाँ पे कलर बॉक्स पे जाऊँगा और यहाँ से कलर डार्क ले लूँगा। इसी कलर से रिलेटेड कलर डार्क लूँगा मैं, ये इसका कोड यहाँ पे आ जाएगा। अब मैं यहाँ पे ब्रश सेलेक्ट करूँगा जो कि ऑलरेडी मैंने सॉफ्ट ब्रश दिया हुआ है, इसे क्लोज ब्रैकेट से छोटा कर लूँगा और यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा, कंट्रोल टी करके इसे शिफ्ट पकड़ के इसे इस तरह मैं बेंड कर लूँगा और यहाँ से इस तरह मैं स्ट्रेच कर लूँगा इसे और यहाँ पे ला के इस तरह प्रोडक्ट के नीचे रख लूँगा, इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ पे शिफ्ट डाउन एरो से इसे एडजस्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे पहले मैं मूव टूल सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो इस तरह ये नीचे की तरफ आ जाएगा, थोड़ा ऊपर की तरफ ले लूँगा। तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरह दिखा है दोस्तों। अब मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा यहाँ पर जो कि मैंने एक इमेज लिया हुआ है P N G J P G image है, तो इसे ड्रैग करके यहाँ पर ला के रख लूँगा। अब मैं क्या करूँगा, कंट्रोल टी करूँगा और इसे इस तरह मैं ऊपर की तरफ इसे इस तरह एडजस्ट कर लूँगा। तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरह दिखेगा। और यहाँ पे नॉर्मल में मैंने यहाँ पे मल्टी रखा हुआ है। अब मैं यहाँ नीचे आऊँगा और यहाँ पे इस लेयर के ऊपर एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे कलर बॉक्स पे जाके यहाँ से लाइट कलर पिक करूँगा, ऊपर की तरफ जाके ओके करूँगा। अब यहाँ पे ब्रश को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे ब्रश को इस तरह ओपन ब्रैकेट से बड़ा करूँगा थोड़ा और यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। अब मैं इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे कंट्रोल पकड़ कर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो इसके चारों तरफ सिलेक्शन ऑन हो जाएगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पर सॉलिड में और यहाँ पे इसी से रिलेटेड डार्क कलर ले लूँगा, ओके करूँगा। हम इसे ड्रैग करके इस, इसके नीचे ले लूँगा और यहाँ पे राइट क्लिक करके स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा। अब मैं जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा ब्लर में, गॉसियन ब्लर को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इसका ब्लरनेस बढ़ा लूँगा मैं इस तरह और इसे ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे इसकी थोड़ी सी ऑपेसिटी कम कर लूँगा इस तरह, ताकि इसका पीछे शेडो लगे। अब मैं इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इसे थोड़ा हाईलाइट कर लेता हूँ। तो हाईलाइट करने के लिए मैं जाऊँगा इमेज में और एडजस्टमेंट में जाके यहाँ से लेवल को बढ़ाऊँगा, इस तरह हाईलाइट कर लूँगा इसे, थोड़ा सा फिर बढ़ा लूँगा, थोड़ा माइनस करूँगा इसे और ओके करूँगा। मैं फिर से इमेज में जाऊँगा और यहाँ से जाऊँगा ब्राइटनेस में और यहाँ से इसका कॉन्ट्रास्ट बढ़ाऊँगा थोड़ा और ओके करूँगा। अब मैं फिर से इमेज में जाके यहाँ से जाऊँगा एक्सपोजर में और यहाँ से इसका एक्सपोजर थोड़ा बढ़ाऊँगा, ज़्यादा नहीं, और ओके करूँगा। तो ये प्रोडक्ट हमारा हाईलाइट हो गया। अब मैं यहाँ पे टेक्स्ट लिखूँगा, तो यहाँ पे फटाफट मैं टेक्स्ट लिख लेता हूँ। तो ये मैंने यहाँ पे टेक्स्ट लिख लिया, इसे एडजस्ट कर लेता हूँ यहाँ पर। तो ये मैंने कौन सा फॉन्ट यूज़ किया आप सभी को इसका नाम दिखा देता हूँ। ये रहा इस फॉन्ट का नेम। तो मैंने एक ही फॉन्ट यूज़ किया इस डिज़ाइन में पूरे। अब मैं यहाँ लेयर में जाऊँगा और यहाँ पे टॉप लेयर को सिलेक्ट करके control shift alt T press करूँगा तो ये डिज़ाइन कंबाइंड हो जाएगा। अब मैं जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा कैमरा रॉ में और यहाँ से जाऊँगा डिटेल में और यहाँ से इसका शार्पनेस थोड़ा बढ़ाऊंगा मैं, इसे क्लोज़ करूँगा और बेसिक में आके इसका थोड़ा सा टेक्सचर बढ़ाऊंगा मैं, ज़्यादा नहीं। और इसे क्लोज़ करके मैं डायरेक्ट इफेक्ट में आऊँगा और यहाँ से मैग्नेटिक को थोड़ा बढ़ाऊँगा और यहाँ ग्रेन को भी थोड़ा बढ़ा लूँगा, सिक्स तक रखता हूँ, ओके करूँगा। तो फाइन दोस्तों, ये डिज़ाइन हमारा रेडी हो गया प्रोडक्ट के लिए। तो दोस्तों ये डिज़ाइन बहुत ही यूनिक और प्रोफेशनल है, इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर मेरे चैनल को लाइक ज़रूर करेगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।